भारतीय पार्लियामेंट द्वारा बनाए गए नए कानून hit and run case के नए कानून को लेकर All India Motor Transport Congress के आह्वान पर देश भर में truck और बस चालकों द्वारा हड़ताल करने से आम जन को बहुत ही असुविधा का सामना करना पड़ा है। आइए इस वीडियो में जानते हैं इसी hit and run case को डिटेल से आखिर क्या है ये समझते हैं। भारतीय न्याय संहिता की धारा 106 में उपधारा दो में एक अतिरिक्त प्रावधान पेश करती है, जो उन स्थितियों को संबंधित करती है जहां आपराधिक घटना के बाद किसी पुलिस अधिकारी या मजिस्ट्रेट को रिपोर्ट किए बिना घटनास्थल से भाग जाता है। ऐसे मामलों में सज़ा बहुत कड़ी होती है। इसमें अधिकतम 10 साल की सज़ा और जुर्माना हो सकता है। चूँकि hit and run के मामले हमारे देश में बढ़ते ही जा रहे हैं, इसलिए भारतीय न्याय संहिता की धारा 106 के उप पैरा दो के तहत एक नया प्रावधान किया गया है। वर्तमान में hit and run के मामले जिसके परिणाम स्वरूप लापरवाह और लापरवाह ड्राइविंग के कारण मृत्यु होती है, आईपीसी की धारा 304 एक के तहत दर्ज किए जाते हैं, जिनमें अधिकतम दो साल की कैद की सज़ा होती है। वर्ष 2021 की दिल्ली रोड क्रैश रिपोर्ट के अनुसार 555 मामले, जो कि कुल मामलों का छियालीस दशमलव जीरो एक प्रतिशत के आसपास थे। इन 555 मामलों में जहां अपराध में शामिल वाहनों की पंजीकरण संख्या अज्ञात थी, जो हिट और रन के मामले को दर्शाता है। सुप्रीम कोर्ट ने कई मामलों में बढ़ती वाहन दुर्घटना के मद्देनज़र कानून की अपर्याप्तता पर भी टिप्पणी की थी। इस मुद्दे को संबोधित करने के लिए खंड 106 की उपधारा दो के तहत नया प्रावधान पेश किया गया है, जो लंबे समय से लंबित था। धारा 106 में उपधारा दो को hit and run दुर्घटनाओं को कवर करने और दुर्घटना की तुरंत रिपोर्टिंग सुनिश्चित करने के लिए पेश किया गया है। इसे वर्ष 2019 में मोटर वाहन अधिनियम 1988 में पेश किए गए शब्द गोल्डन ओवर के भीतर पीड़ित को बचाने के उद्देश्य से पेश किया गया है। बताते चलें, गोल्डन ओवर वो समय होता है जब एक्सीडेंट में घायल व्यक्ति को यदि समय पर इलाज मिल जाए तो उसका जीवन बचाया जा सकता है, उसका समय बहुत कम रहता है। इसको गोल्डन ओवर कहा जाता है। इस धारा से किसे डरना चाहिए? जो नया कानून बन रहा है, इस धारा से किसे डरना चाहिए? ऐसे वाहन चालक जो एक्सीडेंट के बाद किसी पुलिस अधिकारी या मजिस्ट्रेट को सूचना दिए बगैर भाग खड़े होते हैं और घायल व्यक्ति का गोल्डन ओवर चला जाता है, ऐसे गैर जिम्मेदार वाहन चालकों पर यह कानून प्रभावशाली होगा।
क्योंकि हमारे देश में कुछ इस प्रकार की सामाजिक व्यवस्था बनी हुई है कि जब कोई बड़ा वाहन छोटे वाहन के साथ दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है तो आम जनता जो वहाँ आसपास उस दुर्घटना स्थल के आसपास विद्यमान होती है, वो बिना किसी सोच समझ के बड़े वाहन चालक को दंडित करना शुरू कर देती है। चाहे इसमें गलती छोटे वाहन चालक की हो या बड़े वाहन चालक की हो, बिना इस कारण को जाने ही बड़े वाहन चालक को पब्लिक द्वारा सज़ा दी जाती है। हो सकता है उसको ज़्यादा घायल कर दिया जाए या मार भी दिया जाए। इसी इसी डर से बड़े वाहन चालक वहाँ दुर्घटना स्थल से बिना किसी को सूचना दिए पलायन कर जाते हैं। तो उसी चीज़ को इसमें रोका जाना सुनिश्चित किया गया है कि ड्राइवर यदि किसी कारणवश दुर्घटना हो जाती है तो वहाँ से रन नहीं करे, भागे नहीं, बल्कि पुलिस को या मजिस्ट्रेट को सूचना दे। अब करें क्या? ड्राइवर को क्या करना है? आखिर क्या करें? यदि किसी चालक से एक्सीडेंट हो जाता है तो वह अपने मोबाइल से डायल करें 112 नंबर पर, या पुलिस अधिकारी अथवा मजिस्ट्रेट को सूचना देवें, या थाने में स्वयं जाकर सूचना दें, ताकि पीड़ित को समय पर इलाज के लिए अस्पताल ले जाया जा सके। इससे वाहन चालक को भी कानून राहत मिल सकेगी। यहाँ ये समझना आवश्यक है कि सड़क दुर्घटना से घायल व्यक्ति स्वयं वाहन चालक हो सकता है, उसके परिवार के सदस्य भी हो सकते हैं। इसलिए सड़क दुर्घटना की समय पर सूचना दिया जाना अब वाहन चालक की नैतिक नहीं बल्कि कानूनी जिम्मेदारी होगी। इसलिए कानून में लाई गई इस मानवीय पहलुओं को समझते हुए इसका विरोध किसी भी ड्राइवर को नहीं करना चाहिए और आम जन को भी इस कानून के पक्ष में खड़ा होना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। बिना डरे, क्योंकि ड्राइवर के परिवार के सदस्य भी दुर्घटना में जब कभी उनके साथ दुर्घटना होती है तब जाके उन पे क्या गुजरेगी, ऐसा सोचा जाना चाहिए। ध्यान देवें, यदि कोई वाहन चालक एक्सीडेंट के बाद पुलिस अधिकारी अथवा मजिस्ट्रेट को सूचना दे देता है तो ये कानून ऐसे वाहन चालक पर लागू नहीं होगा और उस पर धारा 106 की उपधारा एक के तहत ही कार्रवाई होगी। पहले की ही भांति कानूनी स्थिति रहेगी। अतः हम सबको अफवाहों पर ध्यान देने के बजाय जिम्मेदारी से वाहन चलाना है और hit and run के मामले को रोकना है। किसी भी परिस्थिति में यदि गलती से कोई दुर्घटना हो जाती है, उस परिस्थिति में हमें घायल का इलाज करवाने की सोचना है। आम जनता को, को भी ध्यान देना होगा कि ऐसी परिस्थिति में बिना सोचे समझे बड़े वाहन चालक के साथ हाथापाई ना करें। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में आपको बताई गई जानकारी समझ में आई होगी। मिलते हैं किसी ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।